हिंदू धर्म में सावन के पवित्र महीने का बहुत ही विशेष महत्व है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष सावन का महीना चौदह जुलाई से शुरू हो चुका है। इस पूरे महीने शिव मंदिरों में भगवान के दर्शन के लिए लोगों की भारी भीड़ लग रही है। भगवान भोलेनाथ के लाखों करोड़ों भक्त अपने ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए तरह तरह के यत्न करते हैं। सावन शुरू होते ही चारों तरफ़ कुछ सब कुछ हरा भरा दिखाई देता है। हर महीने सारी दुकानें हरी चूड़ियों से सज जाती हैं और सारी सुहागनें औरतें हरी चूड़ियों की खरीदारी करती हैं। सुहागिनी महिलाएँ हरे रंग का परिधान और चूड़ियाँ पहनकर भगवान शिव के दर्शन करने जाती हैं। आखिर दोस्तों, हरी चूड़ियाँ इस सावन के महीने में क्यों पहनी जाती हैं? आइए हम आपको बताते हैं कि सावन में महिलाएँ क्यों पहनती हैं हरे रंग की चूड़ियाँ। ज़्यादातर सावन के महीने में सबसे अधिक बारिश होती है, जिसके कारण चारों ओर हरियाली नज़र आती है और हरा रंग जो होता है उल्लास का प्रतीक माना जाता है, जो मन को आनंदित रखता है। ऐसा कहा जाता है कि सावन के महीने में भगवान शिव को चढ़ाए जाने वाले बेल और धतूरे का रंग भी हरा ही होता है। प्रकृति का निर्माण करने वाले भगवान शिव हरे रंग से बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं और यही कारण है कि सुहागिन महिलाएँ सावन में हरी चूड़ियाँ और हरे वस्त्र सुहाग का प्रतीक मानकर पहनती हैं। हरी चूड़ियाँ पहनकर महिलाएँ भोलेनाथ की विधिवत पूजा करती हैं और उनको प्रसन्न करने की कोशिश करती हैं। हिंदू धर्म में शादीशुदा महिलाओं को चूड़ियाँ पहनना ज़रूरी होता है और ज़्यादातर महिलाएँ सोने से बने कंगनों के साथ कांच की चूड़ियाँ पहनती हैं। वहीं मुस्लिम महिलाओं के लिए शादी के बाद और पहले दोनों समय चूड़ी पहनना ज़रूरी होता है। ऐसा कहा जाता है कि खाली हाथ किसी को पानी देना गलत होता है। सावन के महीने में हरी चूड़ियाँ और हरे वस्त्र पहनने से महिलाओं की को उनके पति की आयु लंबी होने का भगवान शिव जी से आशीर्वाद प्राप्त होता है। धार्मिक मान्यताओं का अगर देखा जाए कि महिलाएँ की चूड़ी पहनने का संबंध उनके पति और बच्चों से होता है। कहा जाता है कि इससे इनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। कुछ धर्मों में तो चूड़ियों के संबंध में इतनी गहरी आस्था है कि महिलाएँ चूड़ी बदलने में भी सावधानी बरतती हैं। कम से कम एक चूड़ी वो अवश्य ही पहनती हैं। महिलाएँ भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए हरे रंग की चूड़ियाँ और वस्त्र पहनती हैं और मेहंदी लगवाती हैं, जिससे उन्हें अखंड सौभाग्य होने का वरदान मिलता है। हरा रंग बुध ग्रह का रंग माना गया है। खुशहाली का रंग हरा इंसान की कामयाबी के लिए बहुत शुभ माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि यह रंग व्यक्ति को उसकी ऊंचाइयों तक पहुंचाता है। कहा जाता है कि बुध ग्रह यदि व्यक्ति की कुंडली में बुरे प्रभाव डालता है तो बुध को खुश करने के लिए हरे रंग का श्रृंगार किया जाता है। सावन माह प्रेम का प्रतीक माना गया है। दोस्तों, सावन माह में हरे रंग का श्रृंगार महिलाओं की खूबसूरती तो बढ़ाती है, साथ ही साथ ये जीवन में खुशहाली भी दर्शाता है। ज्योतिषियों के मुताबिक जिन लोगों की कुंडली में बुध ग्रह कमज़ोर होता है, उन लोगों को हरे रंग के कपड़े पहनने की सलाह दी जाती है।
बुध रंग का संबंध कैरियर और व्यापार से जुड़ा होता है। जब भी कोई हरा रंग धारण करता है तो बुध का बुरा प्रभाव कम होने लगता है और घर में संपन्नता आती है। हरे रंग को उपचार का रंग भी माना जाता है। हरा रंग हाई ब्लड प्रेशर और हार्ट की कई बीमारियों के लिए अच्छा माना जाता है। ज्योतिषियों के मुताबिक जिन शादीशुदा दंपतियों के जीवन में लड़ाई झगड़ा या अनबन चल रही है, उनके बेडरूम के दक्षिणी पूर्वी हिस्से में हरे रंग का पेंट करवा देना चाहिए। ऐसा करने से दंपति का जीवन खुशहाल हो जाता है। पुराणों के अनुसार हम प्रकृति की पूजा कई रूपों में करते हैं। हिंदू धार्मिक मान्यतात्व वाले तुलसी, पीपल, केले आदि के पेड़ पूजनीय माने जाते हैं। सूर्य देवता जिन्हें हम एक दिव्य शक्ति मानते हैं, उन्हें हम जल अर्पित करते हैं, उनसे प्रार्थना करते हैं। इससे भी हम प्रकृति के प्रति अपना आभार व्यक्त करते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार जो भी ये रंग धारण करता है, उस उसे प्रकृति का आशीर्वाद मिलता है। सावन महीने की कहानी उस समय से शुरू हुई है जब देवी लक्ष्मी रुष्ट होकर चली गई थी और समस्त संसार में हाहाकार मच गया था। इस समस्या का समाधान करने के लिए सभी देवताओं ने असुरों के साथ मिलकर क्षीर सागर में मंथन किया था, जिससे माता वापस आई थी। लेकिन इससे पहले कि देवी लक्ष्मी बाहर निकलती, उस समुद्र में से एक विष से भरा हुआ मटका निकला। यह बहुत ही घातक हल, हलाहल नामक विष था। तब सभी को तबाही से बचाने के लिए शिवजी ने इसे अपने कंठ में ही रोक लिया था। तभी से भोलेनाथ के को नीलकंठ के नाम से भी जाना जाता है। तब इस विष के ताप को कम करने के लिए महादेव को गंगा जल अर्पित किया गया था। इसीलिए गंगा नदी को अमृत की नदी कहा जाता है। ये एक अन्य कारण है कि हिंदू धर्म में प्रकृति की पूजा का विशेष महत्व दिया जाता है। जब ये घटना घटित हुई तब सावन का महीना था, इसलिए यह महीना शिव जी को अर्पित किया जाता है।